आये leaf से जुड़े हुए अगले terminology को discuss करते हैं और वो terminology है stipple तो stipple से जुड़े हुए कुछ term है जो कि बहुत ही important है और जब आप taxonomy में अलग अलग family पढ़ेंगे तो वहाँ पर ये term आपको देखने को मिलेंगे तो आये सबसे पहले जानते हैं कि stipple होते के हैं a small leaf like appendage to a leaf typically born in a pear at the base of leaf stalk यानि कि जो पतियां हैं पतियों के जो dental होते हैं dental के base पर आपको पति नुमा एक संरचना दिखाए देगी जीसे हम stipple कहते हैं और आपको बता दे कि जो stipple होते हैं वो पेर में देखने को मिलते हैं तो जैसा कि आप diagram में देख सकते हैं यहाँ पर leaf है leaf का यह stalk है और stalk के नीचे आप देख सकते हैं जहाँ पर leaf base है वहाँ पर आपको leaf like appendages दिख रहा होगा जो कि पेर में है और इसी structure को हम बोलते हैं stipple वहीं अगर आप compound leaf में देखे तो compound leaf के leaflet के base पर आपको stipple like appendages दिखाए देते हैं जिसे हम stipple कहते हैं तो जैसा कि आप diagram में देख सकते हैं यह compound leaf है और इस compound leaf के leaflet के base के नीचे आपको stipple नुमा संरचना दिखाए दे रही होगी इसी को हम stipple कहते हैं तो याद रखेगा जो normal leaf है उसके base पर जब आपको leaf like appendages दिखता है तो इसे stipple कहते हैं और जब compound leaf के leaflet के base पर आपको leaf like structure या फिर stipple like structure दिखता है उसे staple कहते हैं तो यह दोनों अंतर है इन दोनों के बीच तो ऐसे leaf जिसमें की stipple present होते हैं उन्हें हम बोलते हैं stipulate और जिन में stipple absent होता है उसे हम बोलते हैं x stipulate जैसा कि यहाँ पर आप diagram में देख सकते हैं कि leaf के base पर आपको stipple दिखाई दे रहे होंगे तो यहाँ पर stipple present है इसलिए हम बोलेंगे stipulate लेकिन नीचे वाले figure में आप देख सकते हैं कि यहाँ पर leaf के base में stipple present नहीं है तो इसे हम बोलेंगे x stipulate आईए next हम बात करते हैं types of stipule यानि की stipule के प्रकार के बारे में तो सबसे पहला है lateral stipple तो lateral stipple जो होता है वह petiol के base के दोनों side पाय जाता है जैसा कि आप गुड़हल में देख सकते हैं अगला है scaly stipple तो scaly stipple जो होते हैं यह सूखे छोटे membranous structure होते हैं अगला है adinate तो इस तरह के stipple क्या होते हैं जब petiol से जुड़ते हैं तो एक wing like structure बनाते हैं जैसा कि आप rose के leaf में देख सकते हैं चलते हैं अगले type के stipple की हो जो की है or create stipple तो इस तरह के stipple क्या करते हैं इंटर नोट के चारो और एक tubular यह नहीं कि पाइब नुमा संरचना बनाते हैं जैसा कि आप डैग्राम में देख सकते हैं और इसका example है polygonum अगला है intrapetular stipple तो इस प्रकार के जो stipple होते हैं वो leaf के exile में present होते हैं अगला है intrapetular stipple तो इस तरह के जो stipple होते हैं वो opposite leaf या फिर world leaf के बीच में पाए जाते हैं चलते हैं अगले stipple के type की हो जो कि है fallaceous stipple तो इस तरह के जो stipples होते हैं वो large leaf like structure में convert हो जाते हैं तो large leaf like stipple को हम बोलते हैं fallaceous stipple अगला है spinous stipple तो जैसा कि नाम से spinous मतलब काटे नुमा यानि कि ये जो stipple होते हैं वो काटे नुमा structure में बदल जाते हैं अगला stipple के type है conulate या फिर ventral stipple तो इस तरह के जो stipple होते हैं वह leaf based के ventral side पर present होते हैं अगला और last type का stipple है जो की most important है tend tendriller तो इस प्रकार के जो stipple होते हैं वो tendril like structure में modified हो जाते हैं तो दोस्तों ये था हमारा आज एक बहुत छोटा सा topic जो की leaf के stipple से जुड़ा हुआ था तो आपको वीडियो कैसा लगा comment करके ज़रूर बताएगा वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को like और share करना मत भ सकते हैं तो मिलते हैं अगले वीडियो में अगले topic के साथ तब तक के लिए जहिंद जभारत